हेलो फ्रेंड्स, तो स्वागत है आपका हमारे आज के इस रेसिपी वीडियो पे। आज हम आपको सहजने के जो फूल होते हैं उसकी एक ऐसी स्वादिष्ट सब्ज़ी बनाकर दिखाएंगे जिसे कि शायद आपने कभी इस तरीके से कभी अपने घर में बनाया ही नहीं होगा। आज की जो रेसिपी है एकदम मसालेदार और स्वादिष्ट बनने वाली है। तो चलिए इस मसालेदार रेसिपी के लिए सबसे पहले हम सहजने के जो फूल हैं उसके डंठल में से उसे चुन चुन कर तोड़ लेते हैं, यानी कि इकट्ठा कर लेते हैं किसी थाली में। देखिए इस तरह से हमने सहजन के फूलों को चुन चुन कर इकट्ठा कर लिया है थाली में। और अब हम एक कढ़ाई पर लगभग एक लीटर पानी को गर्म होने के लिए रखेंगे। पानी में एक छोटी चम्मच हल्दी डालकर हल्दी को पानी के साथ मिला देना है अच्छे से। और अब इसे हम थोड़ा सा गर्म होने के लिए रख देते हैं। जब पानी हमारा अच्छे से गर्म हो चुका हो तब इस पर हम सहजन के फूलों को डाल देंगे। और अब इसे पूरे 10 मिनट के लिए हम कवर करेंगे और पकने देंगे। अब हमारे पूरे 10 मिनट हो चुके हैं तो अब इसके कवर को ओपन करेंगे और इन फूलों को हम गर्म पानी में से छानकर निकाल लेंगे। फूलों को पानी में से निकालने के बाद कुछ देर हम इसे ठंडा होने के लिए रखेंगे या एक बार ठंडे पानी से हम इन फूलों को धो लेंगे। हमने इन फूलों को ठंडे पानी से एक बार वॉश कर लिया है और ये अब बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं। तो अब इसे हम हाथों से अच्छी तरह निचोड़ लेंगे जिससे इन फूलों में से सारा पानी जो है वो आसानी से बाहर निकल सके। अब ये फूल सब्ज़ी बनाने के लिए बिल्कुल तैयार हो चुके हैं। तो हम एक कढ़ाई पर एक बड़े चम्मच सरसों तेल को डालेंगे और तेल के गर्म हो जाने पर इसमें हम सहजन के फूलों को डालेंगे।
इन फूलों को हम मीडियम आंच पर 8 से 10 मिनट हल्के हल्के चम्मच से चलाते हुए फ्राई करेंगे। 8-10 मिनट सहजन के फूलों को फ्राई करके हम इसे कढ़ाई में से निकाल कर अलग रख लेंगे। अब फिर से हम कढ़ाई पर 3 बड़े चम्मच सरसों तेल को डालेंगे और इसे कुछ देर के लिए गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर इसमें हम 1 पिंच हींग डाल देंगे, 2 तेज़पत्तों को डालेंगे और अब इस तेल पर 3 मीडियम आकार के पतले कटे हुए प्याज को डालेंगे। प्याज को हमें हाई फ्लेम पर बस 2 मिनट के लिए ही इसे फ्राई करना है। प्याज को 2 मिनट पकाने के बाद इसके साथ हम 2 मीडियम साइज़ के कटे हुए आलू को ऐड करेंगे और फिर इसे 2-3 मिनट फ्राई करेंगे। यहाँ पर आलू को हमने छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर लिया है, जिससे ये बड़े आसानी से पक जाएंगे। अब हमारे प्याज बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं, तो अब इसके साथ हम एक मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर को डालेंगे। और फिर से इसे हम 2 मिनट के लिए इन सभी चीज़ों को फ्राई करेंगे, जिससे कि टमाटर जो हमने अभी-अभी डाला है वो थोड़े से नरम हो जाएंगे।
दो मिनट फ्राई करने पर आलू अब बिल्कुल अच्छे से पक चुकी हैं। टमाटर जो डाले थे हमने वो भी आधे पक चुके हैं। तो अब इस पर हम दो छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच हमें काली मिर्च पाउडर डाल देना है और साथ ही एक छोटी चम्मच या अपने स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। अब हम गैस के फ्लेम को बिल्कुल कम कर लेंगे, जिससे हमारे मसाले जले नहीं और हल्के हल्के चम्मच से चलाते हुए इसे हम तीन से चार मिनट फ्राई करेंगे। तीन चार मिनट मसालों को अच्छे से फ्राई करने के बाद इस पर हम बस एक कप एकदम हल्का सा पानी इस पर ऐड करेंगे। और इन मसालों के साथ में मिक्स कर देंगे। अब इन मसालों पर फ्राई किए हुए सहजन के फूलों को डाल देंगे। ध्यान रहे गैस का फ्लेम अब भी कम करके ही रखा है और एकदम कम आंच पर ही हम इन फूलों को मसालों के साथ में मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट तक पकाएंगे। तीन चार मिनट के बाद अब आप देख सकते हैं sahjan ke phool मसालों के साथ में अच्छे से मिक्स हो चुकी है और अब ये रेसिपी हमारी बनकर तैयार भी हो चुकी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें और हमारे चैनल पर अगर आप नए आए हैं तो आप इसे सब्सक्राइब कर लें।